ओम शांति। आज 27 सितंबर 2021 है। सेवा अर्थात विश्व परिवर्तन के कार्य में अपनी उंगली लगाना, क्योंकि जब हम स्वयं के परिवर्तन करते हैं तभी हम विश्व के परिवर्तन के निमित्त बन सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा कार्य है जो हम, जिसको हम सेवा का नाम देते हैं। तो सेवा माना हम पहले अपने आप को देखें, मैंने कितना परिवर्तन किया है अंदर से, फिर हम विश्व के परिवर्तन में योगदान दे सकते हैं। सुनते हैं आज का Slogan, ज्ञान दान के साथ साथ गुणगान करो तो सफलता मिलती रहेगी। ज्ञान का दान, दुनिया में बहुत सारे ज्ञान हैं, लेकिन यहाँ जो ज्ञान की बात कर रहे हैं वो कौन सा ज्ञान है? यहाँ जो ज्ञान है वो है ईश्वरीय ज्ञान, ईश्वर द्वारा दिया गया ज्ञान, और वो है आत्मज्ञान, परमात्मा का ज्ञान, ड्रामा का ज्ञान और कर्मों का ज्ञान। इस ज्ञान को जब हम दूसरों को देते हैं, इसी को ज्ञान दान कहा जाता है और इसी को ही सेवा कहा जाता है। तो आज के Slogan में कहा, ज्ञान दान के साथ साथ गुणगान करो। क्यों गुणगान करना है और किसका गुणगान करना है? जिस आत्मा को हम ज्ञान का दान कर रहे हैं, जिसकी हम सेवा कर रहे हैं, उस आत्मा का गुणगान करना है और साथ-साथ जिसकी हम ज्ञान दे रहे हैं उस परमात्मा का भी गुणगान करना है। इस दुनिया के जो वातावरण है, कलयुगी वातावरण है, नकारात्मक है, तमो प्रधान है, तो इस कारण से आत्माएं भी उस तमो प्रधानता के प्रभाव में आने के कारण से वे स्वयं तमो प्रधान अर्थात शक्तिहीन हो गई हैं। इसलिए जब हम उनको ज्ञान देते हैं, वे सहज तो स्वीकार कर लेते हैं, उसे अच्छा भी लगता है, लेकिन उस ज्ञान को एक्सेप्ट करने की या उसे जीवन में धारण करने की शक्ति उन्हें नहीं मिल पाती। तो उसे शक्तिशाली बनाना होगा सबसे पहले, ताकि ज्ञान को सहज रीति जीवन में धारण कर सकते, कर सके। तो शक्तिशाली बनाने का सहज उपाय यही है, उन आत्माओं का गुणगान करना। गुणगान करना मतलब उन आत्माओं के गुणों को, विशेषताओं को देखना, जानना, मानना, अर्थात उन आत्माओं की वैल्यू को समझना और उनकी वैल्यू को उनके सामने रखना, उनके गुणों की विशेषताओं को खुद को बोध कराना।
क्योंकि जब खुद ही शक्तिहीन हैं, अपने अंदर की गुण और विशेषताओं को भूल चुके हैं, तो उनको कोई चाहिए जो उनकी शक्ति को जागृत करे, अपने गुणों और विशेषताओं को याद दिला करके। तो गुणगान माना ही उनकी शक्ति और विशेषताओं को जागृत करना। तो यही एक तरीका है उनके गुणगान करने से ज्ञान को वे स्वयं ही जीवन में धारण कर सकते हैं। और साथ-साथ किसकी ज्ञान है, किस द्वारा ये ज्ञान हमें प्राप्त हो रहा है, वो परम शक्ति का, वो परमात्मा का ज्ञान है। तो उस परमात्मा के गुणगान करके साथ-साथ उस आत्मा की विशेषताओं का बोध कराते रहे ज्ञान देने के साथ-साथ, तो सहज ही सफलता प्राप्त होगी। तो हम ये ध्यान रखें, जब हम सेवा करें तो स्वयं अपने वैल्यू को सम्मान में रखें, स्वयं अपनी विशेषताओं का बोध भी करें, कराए दूसरों को, और बाबा की महिमा अर्थात गुणगान भी करते रहें, तो सफलता सहज रीति से मिलती रहेगी। ओम शांति।